हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल Rohini classes में। तो आज हम क्लास टेंथ की इकोनॉमिक्स का CHAPTER-3 का अगला पार्ट देखने जा रहे हैं, जिसका नाम है मुद्रा और साख। देखिए, प्रीवियस वीडियो में हमने ये देखा कि किस प्रकार वस्तु विनिमय प्रणाली जो है चेंज होके अब विनिमय प्रणाली में आ गई है, यानी कि अब यूज़ होने लग गई हैं करेंसीज। तो ठीक है, और आधुनिक करेंसीज के बारे में हमने बात किया था। ठीक है, हमने जो है चेक के माध्यम से देखा था कि किस प्रकार लेन देन होता है, है ना। और आज हम देखेंगे कि किस प्रकार बैंक जो है ऋण प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है, यानी कि पूरी प्रोसेस क्या होती है, इसके बारे में हम आज जानने का प्रयास करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बात अब हम करेंगे बैंकों की ऋण संबंधी गतिविधियां। देखिए, बैंक की कहानी को आगे बढ़ाते हैं। आप सभी को पता है कि बैंक क्या होता है। बैंक जो है ऐसी वित्तीय संस्था है, ध्यान रखेंगे, ऐसी वित्तीय संस्था है जो जनता से धनराशि जमा करने और जनता को ऋण देने का काम करती है। ठीक है, बैंक क्या करती है? धनराशि जमा करती है और जनता को ऋण भी देती है। ठीक है, लोग अपनी बचत राशि को सुरक्षित दृष्टि से ब्याज कमाने हेतु ना संस्थाओं में जमा करते हैं, बैंकिंग संस्थाओं में, और जो है अपनी आवश्यकता के अनुसार जो है डे बाय डे निकालते हैं। ठीक है, तो जमा की गई जो है राशि वो प्राप्त कर सकते हैं। अब देखिए, व्यापारियों व्यवसायियों को ही देख लीजिए। ठीक है, ऋण देकर जो है वो ब्याज कमाते हैं बैंक की तरह, है ना। तो आर्थिक दृष्टि से जो है कृषि, उद्योग और व्यापार के विकास के लिए जो है बैंक और बैंकिंग व्यवस्था जो है ना बहुत अनिवार्य है। ठीक है, देखिए, राशि जमा रखने और ऋण प्रदान करने के लिए जो है अतिरिक्त बैंक अन्य काम भी करते हैं। अब देखिए, बहुत सारे लोगों के घर में जो है महिलाओं के गहने गहने जो हैं बैंक में जमा रखते हैं। किस दृष्टि से? सुरक्षित दृष्टि से देखते हैं। आजकल चोरियां बहुत हो रही हैं। ठीक है, तो लोग जो है आभूषण अपने बैंकों में रखते हैं, अपने ग्राहकों के लिए उनके चेकों का संग्रहण। ठीक है, और जो है क्या करते हैं, व्यापारिक बिलों की कटौती करना, एजेंसी का काम करना, गुप्त रीति से ग्राहकों की आर्थिक स्थिति की जानकारी लेना देना, ये सारे बैंक के काम हैं। ठीक है, तो बैंक केवल मुद्रा का लेन देन नहीं करता है, बल्कि वो ब्याज भी देता है, ऋण भी प्रोवाइड करवाता है। ठीक है, और इसीलिए ना बैंक को साख का सृजनकर्ता भी कहा जाता है। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान देने वाली बात है। ठीक है, बैंक जो है ना देश की बिखरी और जो है निठल्ले संपत्ति को ध्यान रखेंगे, जो बिखरी और निठल्ले संपत्ति को एकीकृत करके यानी कि केंद्रीकृत करके जो है देश के उत्पादन कार्यों में लगाते हैं, और जिससे पूंजी के निर्माण को प्रोत्साहन मिलता है और उत्पादन में प्रगति मिलती है, सहायता मिलती है। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। बेसिकली अगर मैं बैंक के कार्य के बारे में बात करूँ तो वैसे तो कार्य बहुत सारे हैं, लेकिन मैं चार कार्य जो है जो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला कार्य है इसका जनता से राशि लेकर जमा करना। दूसरा कार्य है जनता को ऋण और अग्रिम धन देना, ठीक है। तीसरा कार्य क्या है, अभी हम प्रोसेसिंग के बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। तीसरा कार्य क्या है, ग्राहकों के लिए एजेंट बनकर काम करना, ठीक है। और चौथा कार्य जो है, जैसे कि मैंने बताया कि सुरक्षा की दृष्टि से जो है काम करते हैं, है ना, तो विविध सेवाएँ प्रदान करना, ये सारे कार्य हो गए। अब आइए चलिए बढ़ते हैं आगे। देखिए बैंक की कहानी को अब हम आगे बढ़ाते हैं। बैंक जनता से जो धन जमा खातों में स्वीकार करते हैं उसका करते क्या है। अब एक देखिए यहाँ पे एक बहुत दिलचस्प क्रियाविधि काम कर रही है। बैंक जो है जमा रकम का एक छोटा हिस्सा अपने पास नकद के रूप में रखते हैं। अब उदाहरण के रूप में अगर हम देखें, आजकल भारत में जो है बैंक जमा का केवल पंद्रह प्रतिशत हिस्सा जो है नकद रूप में अपने पास रखते हैं, यानी कि हमने सौ प्रतिशत जमा किया उसका जो है फिफ्टीन परसेंट, ठीक है। मैं आपको रुपए में अगर बताऊं, हमने मान लीजिए छोटी छोटा मूल्य लेते हैं, ठीक है, जैसे कि हमने सौ रुपये बैंक में जमा करे, ठीक है, तो सौ रुपये में बैंक जो है पंद्रह रुपये, यानी कि पंद्रह प्रतिशत कितना हुआ सौ का, पंद्रह रुपये अपने पास रखेगा, ठीक है। ध्यान रखेंगे पंद्रह प्रतिशत हिस्सा जो है नगद के रूप में अपने पास रखेगा और इसी किसी जो है एक दिन में जमाकर्ताओं द्वारा धन निकालने की संभावना को देखते हुए ये प्रावधान किया गया है। यानी कि मान लीजिए अगर कोई कस्टमर है बैंक का, वो आके सौ रुपये जमा करता है, अब भाई वो अगले दिन अगर उसको ज़रूरत आन पड़ी तो वो निकालना चाहेगा ना, तो इसलिए जो है बैंक अपने अपने पास जो है प्रावधान किए हैं कि पंद्रह प्रतिशत रकम जो है हम अपने पास रखेंगे ताकि कस्टमर को कभी भी ज़रूरत पड़े तो वो आके निकाल सके। चूँकि क्या है ना कि किसी एक विशेष दिन में केवल कुछ जमा करता ही नगद निकालने के लिए आते हैं, सब तो इकट्ठे एक सर ही नहीं आ जाएँगे, ठीक है। और इसलिए ना बैंक का काम इतने नकद से आराम से चल जाता है। तो क्या आप क्या सोचते हो कि हर इंसान जो है बैंक में पैसा जमा किया और वो सारा बैंक में ही पड़ा रहता है? नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। अब देखिए बैंक जो है ना, बैंक जमा राशि के एक बड़े भाग को ऋण देने के लिए इस्तेमाल करता है। क्या करने के लिए? ऋण देने के लिए। अब भाई इसमें बैंक का प्रॉफिट है, उसने जो है ऋण दिया, ठीक है, और ऋण लेने वाला जो है ब्याज के साथ, यानी कि मूलधन तो दिया ही दिया और ब्याज के साथ वापस करता है, तो क्या होता है, बैंक जो है क्या करता है, ऋण देकर ब्याज कमाता है, ठीक है। और विभिन्न आर्थिक गतिविधियों के लिए ऋण की बहुत मांग रहती है, चाहे किसान हो, चाहे व्यापारी हो, चाहे कोई कर्मचारी हो, वो अपना कुछ भी सेटअप करता है तो उसे जो है ऋण की आवश्यकता होती ही होती है। कई लोग जो है अपनी बेटियों की शादी करते हैं तो बैंक से जो है ऋण लेते हैं, ठीक है, लोन लेते हैं, है ना। तो ये क्या कैसे लेते हैं, ये जो है कुछ ब्याज दर, यानी कि आठ नौ दस जो भी बैंक का क्राइटेरिया फिक्स रहता है ब्याज का, उस दर पर लेते हैं, ठीक है, और ब्याज के साथ उसे लौटाना होता है, या फिर जो है गवर्नमेंट कर्मचारी होते हैं उनकी सैलरी से कटते हैं, ठीक है। तो हम जो है ना इसके बारे में आगे आने वाले खंडों में और अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। तो बैंक जो है ना जमा राशि का लोगों की ऋण आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। देखिए, हमारे जब भी हमारे मन में पैसों की बात आती है तो हमारे सामने बैंक का चित्र जरूर आता है, ठीक है। और यह एक जो है लाखों करोड़ों पैसों के लिए एक ही स्थान में देखने को मिलेंगे। अब सवाल ये उठता है कि बैंक जो है करते क्या है, ठीक है। अब एक बात तो जान लिए आपकी ऋण प्रदान करते हैं, दूसरा जो है तो हमारे पैसे जो है जमा करते हैं, ठीक है। अभी आगे आने वाले जो है, आगे जो मैं पार्ट्स बताऊंगी इसमें बहुत सारे कार्य देखने को मिलेंगे गाइस। बैंक जो है ना एक सेफ्टी वॉल्व है, ठीक है। सेफ्टी वॉल्व जिस प्रकार काम करता है ना, उसी प्रकार एक जो है कह लीजिए कि बैंक जो है सेवर है, ठीक है, यानी कि बचत करने वाला। हम जो है थोड़े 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 पैसे बचा के हम बैंक में जमा करते जाते हैं तो हमारी सेविंग्स भी होती जाती है, ठीक है। तो इस तरह बैंक जो है ना, जिनके पास अतिरिक्त राशि है यानी कि जमा करता, और जिन्हें राशि की ज़रूरत है यानी कि कौन, कर्जदार के बीच जो है मध्यस्थता का काम करता है। यानी कि हमारे पास पैसे हैं, हमारे पास एक लाख रुपए हैं, हम गए बैंक में जमा कर दिए, ठीक है। अब कर्जदार आया, बैंक से कर्ज मांगा, ठीक है, तो बैंक ने क्या किया, यही पैसा उठा के उस कर्जदार को दे दिया। कैसे दे दिया? कुछ ब्याज के साथ, यानी कि आठ से नौ प्रतिशत जो है ब्याज जो है फिक्स होता है। सभी बैंकों के ब्याज दर जो है वो फिक्स होते हैं, तो उस ब्याज दर पे जो है पैसा दे देता है, ठीक है। तो ये काम करता है मध्यस्थता का काम, यानी कि जमाकर्ता और कर्जदार के मध्य जो है मध्यस्थता का काम करता है, ठीक है, यानी कि इमीडिएटर। तो बैंक जो है ना जमा पर जो ब्याज देते हैं उससे ज़्यादा जो है ब्याज ऋण पर लेते हैं, यानी कि कर्जदार जब बैंक में लोन लेने गया ना, ऋण लेने गया, तो वो उससे ज़्यादा ब्याज वसूलते हैं, देते कम है लेते ज़्यादा हैं, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो कर्जदारों से ना लिए गए ब्याज और जमाकर्ताओं को दिए गए ब्याज के बीच अंतर जो है बैंक की आय का प्रमुख स्रोत है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन आ रहा है कि अगर सभी जमाकर्ता एक ही समय अपनी धनराशि की मांग करने बैंक पहुंच जाएं तो क्या होगा। देखिए ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि बैंक जो है ना एक क्राइटेरिया फिक्स करके रखता है, ठीक है, कि आप एक दिन में बीस हज़ार से पचास हज़ार तक ही निकाल सकते हैं, इसके ऊपर नहीं निकाल सकते। हाँ, विशेष परिस्थिति की बात अलग है, लेकिन नॉर्मल कस्टमर के लिए जो है कुछ क्राइटेरिया फिक्स कर दिया जाता है, और बैंक के रूल्स और रेगुलेशन जो होते हैं ना ज़बरदस्त होते हैं, वो प्रॉपर फॉलो करते हैं उसको, ठीक है। अब ये देखिए बैंक की प्रोसीडिंग कैसे होती है, ये देखिए, बैंक की आय बढ़ती कैसे है। जमा करता क्या करते हैं, बैंक में पैसे जमा करते हैं और लोग धन निकालते हैं और ब्याज पाते हैं। अब इधर देखिए, कर्जदार लोग जो है ऋण लेते हैं और लोग जो है ऋण लौटाते हैं और जो है ब्याज देते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब आइए बात करेंगे साख की दो विभिन्न स्थितियां। अच्छा, यहाँ जो मैं साख साख बोल रही हूँ ना, यहाँ पे सीधा सीधा मतलब इसका ये है, तो जो है साख का अर्थ है पूंजी उधार देना, यानी कि बैंक जो है जिस मुद्रा का निर्माण करती है उसे बैंक मुद्रा या साख मुद्रा कहते हैं। और इस मुद्रा का संचालन जो है किसके द्वारा होता है, बैंकों द्वारा। यानी कि अगर बेसिकली मैं बात करूँ, साख जो होती है, साख मुद्रा मुख्य आधार इसका जनसाधारण की वह जमा होती है जिसके आधार पर लिखे गए चेकों का प्रयोग मुद्रा में होता है। अब देखिए, हम जो है अपनी रोज़मर्रा की गतिविधियों में बहुत से लेन देन करते हैं, ठीक है, और जहां किसी ना किसी रूप में ऋण का प्रयोग होता है। ऋण से तात्पर्य है सीधा सीधा ऋण का मतलब मैं बोल रही हूँ उधार, उधार लेते हैं। हमारा तात्पर्य ऋण से ये है एक ऐसी सहमति जहां साहूकार, देखिए साहूकार जो होते हैं कैसे कर्ज देते हैं, धन देते हैं या वस्तुएं देते हैं या सेवाएं मुहैया करवाते हैं, तो उसके बदले भविष्य में जो है कर्जदार से भुगतान करने का वादा लेते हैं। और अब हम दो उदाहरण के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, सबसे पहला उदाहरण है त्योहार का मौसम। अब से दो महीने बाद त्योहार का मौसम है और जूता निर्माता सलीम के पास शहर में एक बड़े व्यापारी से तीन हजार जोड़ी जूते मांग आती है, ठीक है, और जिसे जो है उसे एक महीने के अंदर पूरा करना है। अब उत्पादन के काम को समय पर पूरा करने के लिए सलीम को सिलाई चिपकाने के काम के लिए अतिरिक्त मजदूर रखने की आवश्यकता है, उसे कच्चा माल भी खरीदना है। अब इन सभी खर्चों को पूरा करने के लिए सलीम जो है दो स्रोतों से ऋण लेता है, ऋण लेता है यानी कि उधार लेता है। सबसे पहला, वह चमड़ा व्यापारी को चमड़ा अभी देने का प्रस्ताव रखता है और बाद में भुगतान करने का वादा करता है। दूसरा, वह इस बड़े व्यापारी से एक हज़ार जूतों के लिए अग्रिम भुगतान, यानी कि ऐसा होता है ना कि हम जो है आपको बाकी की रकम बाद में देंगे, आप कुछ डाउन पेमेंट कर दीजिए, तो यही होता है अग्रिम भुगतान, यानी कि अग्रिम भुगतान के रूप में नगद कर्ज लेता है और महीना खत्म होने से पहले पूरा ऑर्डर पहुंचाने का वादा करता है, ठीक है। तो महीने के आखिर में सलीम जो है जूता पहुंचाने में कामयाब होता है और उसे अच्छी खासी लाभ भी होते हैं और वह उधार के लिए धन की अदायगी भी कर देता है। ये हुआ पहला मामला।
क्या हुआ इसमें? इसमें देखिए, सलीम जो है उत्पादन के लिए कार्यशील पूंजी की ज़रूरत को ऋण के द्वारा पूरा करता है, ठीक है। और ऋण जो है ना उसे उत्पादन की कार्यशील खर्चों, अब भाई काम करेंगे हम, जूता बनाएँगे तो उसमें तो कार्यशील खर्च बनेंगे ही, तो उत्पादन को समय पर पूरा करने में मदद करता है और वह अपनी कमाई जो है बढ़ा पाता है। और इस प्रकार देखिए कि ऋण जो है एक महत्वपूर्ण और सकारात्मक भूमिका अदा करती है। हाँ, अच्छा, अब आइए दूसरा मामला देख लेते हैं, स्वप्ना की समस्या, इनकी भी समस्या सुन लेते हैं। देखिए, एक छोटी किसान स्वप्ना अपनी तीन एकड़ जमीन पर मूंगफली उगाती है। वह इस उम्मीद पर है कि फसल तैयार होने पर कर्ज को अदा कर देगी। खेती के खर्चों के लिए साहूकार से ऋण लेती है, ठीक है। फसल पर कीटनाशकों के हमले से जो है फसल बर्बाद हो जाती है। हालाँकि स्वप्ना फसल पर महँगी कीटनाशक दवाइयाँ छिड़कती है, उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता। वह साहूकार का कर्ज लौटाने में असफल रहती है और साल के अंदर यह कर्ज बड़ी रकम बन जाता है। अब जाहिर सी बात है, ज़्यादा ब्याज दर पे वो रकम दिए होंगे तो कर्ज में डूब गई ये स्वप्ना। तो अगले साल स्वप्ना जो है खेती के लिए दोबारा उधार लेती है और इस साल फसल जो है सामान्य रहती है, लेकिन इतनी कमाई नहीं होती कि वह अपना कर्ज वापस कर सके, ठीक है। और वह जो है कर्ज में फंस जाती है और उसे कर्ज को चुकाने के लिए अपनी ज़मीन का कुछ हिस्सा बेचना पड़ता है। अब देखिए, हमने एक पॉजिटिव इम्पैक्ट देखा और दूसरा जो है ये निगेटिव इम्पैक्ट देखा। देखिए, ग्रामीण क्षेत्रों में ना बेसिकली अगर मैं बात करूँ तो उधार की मुख्य मांग किस लिए होती है? फसल उगाने के लिए होती है, ठीक है। और फसल उगाने में बीज, खाद, कीटनाशक दवाओं, पानी, बिजली, उपकरणों की मरम्मत, इन सब के लिए काफ़ी खर्च होता है। और इन आगतों को ना खरीदने और फसल की बिक्री होने के बीच कम से कम तीन चार महीने का अंतराल होता है, ठीक है। तो आमतौर पर किसान क्या करते हैं कि किसान जो होते हैं ना, ऋतु के आरंभ में, यानी कि ऋतु के आरंभ में ही फसल उगाने के लिए उधार लेते हैं और फसल तैयार होने के बाद वापस कर देते हैं। और उधार की अदायगी मुख्यतः फसल की कमाई पर डिपेंड करती है। जैसा कि हमने अभी स्वप्ना का उदाहरण देखा, उसकी फसल पूरी बर्बाद हो गई, वो चुका नहीं पाई और वो कर्ज में डूब गई, ठीक है। तो ये चीज़ डिपेंड करती है। तो देखिए, स्वप्ना के मामले में फसल बर्बाद हो जाने से कर्ज की अदायगी असंभव हो गई और उसे कर्ज उतारने के लिए अपनी ज़मीन का कुछ हिस्सा बेचना पड़ा। तो ऋण ने स्वप्ना की कमाई को बढ़ाने की बजाय क्या किया, उसकी स्थिति बद से बदतर कर दी और इसे आम भाषा में कर्ज जाल कहा जाता है। देखिए, इस मामले में ना ऋण जो है कर्जदार को ऐसी परिस्थिति में धकेल देता है जहाँ से बाहर निकलना काफ़ी कष्टदायक होता है, ठीक है। और एक स्थिति में ना ऋण जो होता है आय बढ़ाने में सहयोग करता है, जिससे व्यक्ति, हमने वो जो है जूते के, जूते बनाने वाले के बारे में बात की, सलीम के बारे में, है ना, जिससे व्यक्ति की स्थिति में पहले से जो है और ज़्यादा बेहतर हो जाती है। दूसरी स्थिति में हमने स्वप्ना के बारे में देखा, फसल बर्बाद होने के कारण ऋण व्यक्ति को अपने जाल में फंसा देता है, स्वप्ना को कर्ज उतारने के लिए अपनी ज़मीन का एक हिस्सा बेचना पड़ता है। तो देखिए, स्पष्ट हो गई बातें।
कि ये बात तो स्पष्ट हो गई कि उसकी स्थिति पहले की तुलना में बदतर हुई, ठीक है। ऋण जो होता है ना, उपयोगी होगा या नहीं, यह जो है परिस्थिति के खतरों और हानि होने पर प्राप्त सहयोग की संभावना पर डिपेंड करता है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि ये जो ऋण होता है ना, ये परिस्थितियों के खतरे और हानि से प्राप्त होने वाले सहयोग की संभावना पे पूरी तरीके से डिपेंड करता है। अब देखिए यहाँ पे जो हमने अभी पढ़ा उस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं, इन्हें आपको बताना है। देखिए तालिका को पूरा करना है। उन्हें ऋण की आवश्यकता क्यों पड़ी? सलीम को क्यों पड़ी थी? जैसा कि हमने उदाहरण में देखा था कि सलीम को जो है जो है दो महीने बाद त्योहार का मौसम था और उसे जो है जूता निर्माता जो है सलीम के पास शहर में एक बड़े व्यापारी से तीन हज़ार जोड़ी जूते की मांग आती है, ठीक है, तो उसे कच्चा माल खरीदना है, ठीक है, इसलिए उसे ऋण की आवश्यकता है। स्वप्ना की क्या आवश्यकता है? स्वप्ना के तीन एकड़ भूमि पर मूंगफली उगाना है और उसके लिए उसे बीज, उर्वरक, ठीक है, और जो है बहुत सारे विभिन्न प्रकार की चीज़ें चाहिए होती हैं और इसलिए जो है उसे ऋण की आवश्यकता है। जोखिम क्या था? सलीम के केस में जोखिम क्या था? देखिए उसे ऑर्डर मिला तीन हज़ार जूते का और अगर वो वक्त रहते जूते अगर नहीं बना पाता तो क्या होता, उसे जो है पैसे वापस करने पड़ते और वो, वो उसको लॉस हो जाता। और यहाँ पे स्वप्ना का जोखिम क्या है, उसने जो है किससे, उसने साहूकार से कर्ज लिया, ठीक है। इसका जोखिम ये है कि वो जो सोच रही है कि हमारी जो फसल हो जाएगी हम जो है लौटा देंगे, ऋण की अदायगी कर देंगे, लेकिन यहाँ पे जोखिम ये है कि पूरी श्योरिटी नहीं है ना कि उत्पादन होगा ही होगा जितना उसने एक्सपेक्ट किया है मूंगफली का, है ना। परिणाम क्या हुए, सलीम के जो है बहुत पॉजिटिव परिणाम हुए। महीने के आखिर में सलीम जो है जूते पहुंचाने में कामयाब होता है, उसे अच्छा खासा लाभ होता है, ठीक है। और यहाँ स्वप्ना को क्या होता है, स्वप्ना जो है कर्ज चुकाने के लिए अपनी ज़मीन का कुछ हिस्सा बेचना होता है क्योंकि उत्पादन जो है एक्सपेक्टेड नहीं होता, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है। आगे देखिए बात करते हैं, मान लीजिए सलीम को व्यापारियों से ऑर्डर मिलते रहते हैं और छः साल बाद उसकी स्थिति क्या होगी, बहुत अच्छी होगी। अब भाई उसे ऑर्डर मिलते रहेंगे, अब आप ही कोई कर्मचारी हो, आपको प्रॉपर प्रॉपर टाइमली ऑर्डर मिलते रहेंगे तो आपकी स्थिति बहुत अच्छी हो जाएगी, जो आप चाहोगे वो पूरी कर लोगे, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, कौन से कारण है जो स्वप्ना की स्थिति को जोखिम भरा बनाते हैं, निम्नलिखित कारकों की चर्चा कीजिए। कीटनाशक दवाइयाँ। देखिए अगर मैं आपको एक बात और बता दूं कि ये जो कीटनाशक दवाइयाँ होती है ना, ये इस तरीके से बनाई जाती हैं कि इसमें जो है सिंथेटिक सामग्री का उपयोग किया जाता है। यानी कि इसमें जो है आप ध्यान देंगे कि, कि अगर अपनी ज़मीन में आप लगातार जो है कीटनाशक दवाइयों की प्रयोग करते रहेंगे ना तो इस ज़मीन की जो है उर्वरा शक्ति घटती जाती है, ठीक है, घटती जाती है तो क्या हुआ, स्वप्ना ने तो कीटनाशक दवाइयों का प्रयोग किया था, लेकिन क्या हुआ, उत्पादन नहीं हुआ, तो ये चीज़ इसका जोखिम भरा हो गया। साहूकार की भूमिका, अच्छा साहूकारों के बारे में क्या बात करूँ, बहुत ऊंची ब्याज दर पे ये जो है किसानों को कर्ज देते हैं और जब किसान कर्ज नहीं लो, देखिए कई किसान जो है कर्ज ना चुका पाने के चक्कर में जो है कई किसान आत्महत्या करने को मजबूर हो जाते हैं। तो साहूकार टोटली जो है, साहूकार का मैं दूसरा नाम रख दे रही हूँ शोषण करता, ठीक है, पूरी तरीके से शोषण करते हैं। मौसम, मौसम की भी सहभागिता है, जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारा देश जो है मानसून पे पूरी तरीके से डिपेंडेंट है। कृषि जो है पूरी तरीके से, वर्षा हुई तो फसल अच्छी, ज़्यादा वर्षा हुई तो ख़राब फसल, वर्षा ना हुई तब भी ख़राब फसल। तो पूरी तरीके से आप ये समझ लीजिए कि हमारी जो कृषि सिस्टम है ना मौसम पे डिपेंडेंट है और ये बहुत बड़ा जोखिम है, ठीक है, बारिश भी बहुत ज़रूरी है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब देखिए यहीं पे मैं अब समाप्त करती हूँ। ऋण की शर्तें हम जो है अगले पार्ट में देखेंगे, ठीक है, कि ऋण की शर्तें क्या-क्या हैं। हमें जो है, हम क्योंकि अर्थव्यवस्था पढ़ रहे गाइस, अर्थव्यवस्था बहुत ट्रिकी, लेंदी और थोड़ा सा टफ होता है, ठीक है, इसलिए हम थोड़ी-थोड़ी चीज़ें लेके चलेंगे लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए चलेंगे, ठीक है। तो चलिए यहीं समाप्त करती हूँ मैं अपने वीडियो को। कैसा लगा मेरा ये वीडियो जरूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और गाइज लाइक कर दीजिए, और जो भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, मैं उसका जवाब जरूर देने का प्रयास करूंगी। Thank you very much.